हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे kitchen में। तो आज हम बनाएंगे बचे हुए चावलों से एकदम मसालेदार और टेस्टी naya nashta, जिसे आप बार-बार बनाना चाहेंगे। सुबह शाम की चाय या फिर बच्चों के टिफ़िन के लिए सिर्फ 12 मिनट में ये मज़ेदार और हेल्दी nashta बनके तैयार हो जाता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन में एक कप सूजी लिया है, साथ ही डालेंगे आधा कप थोड़ी सी खट्टी दही और आधा कप ही मैंने इसमें पानी डाला है। इन सारे चीज़ों को हमें सूजी के साथ अच्छे से मिला लेना है और इसे हमें 10 मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि जो सूजी है वो थोड़ी सी फूल जाए। ये nashta मैं शाम के चाय के लिए बना रही हूँ। तो मेरे पास थोड़ा सा दोपहर का बचा हुआ उबला हुआ चावल था, तो मैंने यहाँ पे डेढ़ कप उबले हुए चावल लिए हैं। आप रात का अगर फ्रिज में बच गया है चावल तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही इसमें डालेंगे हम आधा कप बेसन और आधा से थोड़ा सा कम मैंने यहाँ पे दही लिया है, एक चौथाई कप के बराबर, और इसमें एक चौथाई कप ही हम पानी डालेंगे। साथ ही डालेंगे दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा और इन सारे चीज़ों को हमें अच्छे से पीस लेना है। एक एकदम स्मूथ सा हमें इसका पेस्ट बना के रेडी कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसको एकदम अच्छे से पीस लिया है। पीसने के बाद इसे हमें सूजी के साथ ही मिला लेना है। तो मैंने सारे पेस्ट को सूजी का जो हमने दही सूजी का मिश्रण बना के रखा था उसके साथ ही मिला लिया है। अच्छे से हमें इन्हें फेंट लेना है। अगर आपको ये मिश्रण बहुत ज़्यादा गाढ़ा लगे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ सिर्फ दो चम्मच पानी मिक्सी के जार को रिंस करके डाल दिया है। इस मिश्रण को बहुत ज़्यादा हमें पतला नहीं रखना है, थोड़ा गाढ़ा ही रखेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद एक बार और इसे ढक के पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम एक थाली लेते हैं और उसमें मैंने आधा चम्मच तेल डाला है। अच्छे से तेल को चारों तरफ से फैला के हमें थाली को चिकना कर लेना है। पाँच मिनट हो गया है, जो हमारा मिश्रण था वो अच्छे से सेट हो गया है। इतना ही गाढ़ा हमें ये बैटर बना के रेडी करना है। तो इसमें मैंने डेढ़ चम्मच नमक डाला है और साथ ही डालेंगे दो छोटी चम्मच तेल। अच्छे से इन सारे चीज़ों को मिला लेंगे और इसको हमें एक मिनट तक अच्छे से चलाते हुए फेंट लेना है ताकि जो हमारा nashta है वो एकदम सॉफ्ट स्पंजी बने। तो मैंने इसे अच्छे से फेंट लिया है एक मिनट तक। अब हम इसमें डालेंगे एक पैकेट मैंने इनो का डाला है। इसको एक्टिवेट करने के लिए इसमें मैंने एक चम्मच पानी भी डाला है। अच्छे से इसे हमें मिश्रण के साथ मिला लेना है। आप इनो के जगह पे आधा छोटी चम्मच बेकिंग सोडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से देखिए मैंने इसे मिला लिया है।
अब हम इसमें इसको हम थाली जो हमने चिकना करके रखा था तेल से उसके अंदर डाल देंगे और इसको थोड़ा सा और टेस्टी बनाने के लिए मैंने ऊपर से थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा दरदरा कूटा हुआ काली मिर्च डाला है। इससे हमारे नाश्ते में अच्छा फ्लेवर आता है। और मैंने यहाँ पे एक गैस पे एक कढ़ाई में दो गिलास पानी को पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था। उसमें इस थाली को रख देंगे और इसे ढक देना है और 12 मिनट तक मीडियम हाई फ्लेम में इसे हमें स्टीम में पका लेना है। तो देखिए 12 मिनट हो गया है, मैंने गैस को अब बंद कर दिया है। आप चाहें तो एक बार इसमें चाकू डाल के चेक भी कर सकते हैं। अगर चाकू एकदम क्लीन निकलता है तो इसका मतलब जो हमने चावल का dhokla बनाया है वो बनके एकदम परफेक्ट रेडी हो गया है। थोड़ा ठंडा हो जाने के बाद इसे हमें काट लेना है। तो ये बहुत ही सॉफ्ट स्पंजी bache hue chawal के हमारे जो ढोकले हैं बन के रेडी हो गए हैं। और इसको काटते समय ही आपको देख के अंदाज़ा लग जा रहा होगा कि ये कितने सॉफ्ट बने हैं। तो इसे आप अपनी पसंद के हिसाब से काट सकते हैं। मैंने इसको एक स्टिक की तरह ही काटा है। ये बच्चों को नाश्ता बहुत ही पसंद आता है। आप देख सकते हो कि ये कितना सॉफ्ट और स्पंजी बना है। सारे नाश्ते को इस थाली से हमें निकाल लेना है। अब हम इस नाश्ते में एक तड़का लगाएंगे। तो इसके लिए पैन में मैंने एक चम्मच तेल को गरम किया है। तेल जब गरम हो जाएगा तो एक चम्मच जीरा को हमें हल्का सा भून लेना है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच राई के दाने, थोड़ा सा एक पिंच जितना हींग और दो चम्मच मैंने इसमें तिल डाला है। सारे चीज़ों को एक बार थोड़ा सा हमें भून लेना है। इसमें मैंने करी पत्ता डाला है थोड़ा सा और हरी मिर्च को बीच से काट के डाला है। इन्हें भी एक बार चलाते हुए हमें भून लेना है। अब ये जो तड़का है इसी में हमने जो अपने चावल के ढोकले बना के रखे थे उसे एक एक करके डाल देंगे और थोड़ा सा इसे हमें क्रिस्पी कर लेना है। तो देखिए मैंने सारे चावल के ढोकले के जो स्टिक बना के रखे थे वो इसमें डाल दिए हैं। और इसको थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए आप चाहें तो थोड़ा सा चाट मसाला इस पे डाल सकते हैं। और मैंने इसमें थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर भी डाला है। आप मिर्ची अपने हिसाब से डालिएगा, अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप मिर्ची कम डालिएगा। एक बार और इसे अच्छे से चलाएंगे और थोड़ा सा इसे क्रिस्पी हो जाने तक हमें इसे चलाते हुए पका लेना है। तो ये देखिए नाश्ता हमारा जो है वो बन के रेडी हो गया है। बहुत ही झटपट, बहुत ही टेस्टी और चटपटा नाश्ता बन के रेडी हो गया है। मैंने थोड़ा सा इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाला है और चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं कि ये बचे हुए चावलों का इतना टेस्टी नाश्ता बना है कि जिसे बच्चे बड़े सब बहुत ही पसंद करेंगे। और ये अंदर से बहुत ही सॉफ्ट है, आप किसी भी चटनी के साथ इसे परोस सकते हैं। गर्मा-गर्म चाय के साथ भी ये नाश्ता बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप भी इस नाश्ते की रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा। बचे हुए चावलों की बहुत ही नई और अनोखी और स्वादिष्ट रेसिपी है ये। मेरी वीडियो पसंद आती हो तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ऐसी एक नई रेसिपी के साथ हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्ते।